हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। AIR FORCE SCHOOL से परमानेंट vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जहां एनटीटी टीचर्स की, प्राइमरी टीचर्स की, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की और इसके अलावा जो है बहुत सारी vacancy नॉन टीचिंग स्टाफ की भी आई हुई है। टेट या CTET जो है वो अनिवार्य नहीं है। 55 ईयर तक के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। आप भारत में किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, अगर यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता को आप पूरा करते हैं तो बिल्कुल आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। तो यदि आप AIR FORCE SCHOOL में पढ़ाना चाहते हैं, काफ़ी अच्छी सैलरी जो है यहाँ पर टीचर्स को दी जाती है। जितनी भी आप पोस्ट देखेंगे इसमें टीचर्स की स्पेशली रेगुलर और कॉन्ट्रैक्चुअल बेस दोनों पर है यहाँ पर vacancy. जितने भी सब्जेक्ट हैं रेगुलर बेस पर भी टीचर रखे जाएंगे और कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर भी रखे जाएंगे। यानी एक टीचर अकाउंटेंसी का रेगुलर बेस पर रहेगा और एक कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहेगा। पीजीटी में सब्जेक्ट है accountancy, business, mathematics, social studies, chemistry, biology, physical education, English, physics, economics and computer science. तो अभी आप सब्जेक्ट देख लें कि कौन से सब्जेक्ट की vacancy है और qualification भी चेक करेंगे जो भी यहाँ पर बताई गई है। टीजीटी में भी जो है vacancy English, Hindi, maths, science, social studies, computer science and Sanskrit की है। पीआरटी में भी vacancy है, रेगुलर और कॉन्ट्रैक्चुअल टीचर दोनों की है। प्री नर्सरी एंड एनटीटी में, लैब अटेंडेंट में, clerk office, clerk office superintendent में, ये जो है रेगुलर बेस पर है। उसके बाद जो है कुछ vacancy ऐसी हैं जो कि पार्ट टाइम कॉन्ट्रैक्चुअल बेस पर रहेंगी, जैसे बैंड मास्टर है, yoga, gymnastic, foreign language, helper में रेगुलर और कॉन्ट्रैक्चुअल बेस दोनों पर है। इन्होंने लिखा है for detail of eligibility criteria please visit school website. तो स्कूल वेबसाइट पर जाकर देखना होगा क्या योग्यता इन्होंने मांगी है। Application along with the photocopies of supportive documents to reach executive director AFS school Jalali before 25 Feb 2024। 25 फरवरी से पहले आप लोगों को एड्रेस दिया हुआ है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर AFS स्कूल जलाली। तो यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म आपका पहुंच जाना चाहिए अपने डॉक्यूमेंट के साथ में। For any queries contact number यहाँ पर दिया गया है। अब चलिए देख लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, जिसके लिए स्कूल की मेन वेबसाइट पर जाना होगा। AIR FORCE SCHOOL जलाली, ये मेन वेबसाइट है और जैसे ही आप मेन वेबसाइट पर आएंगे ये पेज आपके सामने होगा। यहाँ पर लिखा है क्राइटेरिया फॉर वैकेंसीज, दूसरा है vacancy qualification. तो चलिए इसे चेक कर लेते हैं। तो काफी बड़ी है ये।
तो सबसे पहले इन्होंने qualification जो है प्रिंसिपल की दी हुई है, बट अभी vacancy प्रिंसिपल की तो नहीं आई थी। हम देखेंगे पीजीटी से। तो फिफ्थ नंबर पर दिया है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स के लिए qualification जो अनिवार्य होनी ही चाहिए। मास्टर डिग्री आपकी 50% मार्क्स के साथ में सब्जेक्ट में होनी चाहिए, जिस भी सब्जेक्ट की vacancy आई थी। जैसे कि मास्टर डिग्री यहाँ पर accountancy, business, mathematics, social studies, chemistry, biology, physical education, English, physics, economics और कंप्यूटर साइंस, यही सब्जेक्ट है, इनमें आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए। और जो है यहाँ पर बीएड भी मांगा है इन्होंने। पीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो मास्टर डिग्री के साथ में बैचलर डिग्री भी जो है होनी चाहिए। 21 से लेकर 50 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक बात ध्यान में रखिए, कंप्यूटर टीचर या फिर म्यूजिक टीचर है, डांस टीचर है, उनके लिए बीएड जो है वो बिल्कुल भी जरूरी नहीं है। वुमेन कैंडिडेट और फिजिकल चैलेंज्ड कैंडिडेट के लिए जो है एज यहाँ पर 5 ईयर की जो है छूट दी गई है, यानी 55 ईयर तक के आवेदन कर पाएंगे वुमेन कैंडिडेट। टीजीटी में सब्जेक्ट जो है मैंने आप लोगों को बताए हैं, Hindi, English, math, science, social science, computer science and Sanskrit. Qualification कही है इन्होंने, मास्टर डिग्री होनी चाहिए या फिर बैचलर डिग्री ही जो है अगर आपके पास है, 50% मार्क्स कम से कम होने ही चाहिए। तो आप लोगों ने ग्रेजुएशन लेवल पर जो है ये सब्जेक्ट भी पढ़ा हो। सोशल स्टडीज में लिखा है इन्होंने कि ग्रेजुएशन लेवल पर आपने हिस्ट्री, geography, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस आपने पढ़े हो, जिसमें से आपका एक सब्जेक्ट हिस्ट्री या फिर geography तो जरूरी है। उसके बाद जो है बैचलर डिग्री यानी कि बीएड भी जो है यहाँ पर चाहिए। BEd degree is not mandatory for the post of TGT computer, TGT music, TGT games, TGT drawing and health wellness teacher. ठीक है, तो मैंने आपको बता दिया है कि बीएड बिल्कुल कंपलसरी नहीं है कंप्यूटर टीचर्स के लिए। टीजीटी में भी जो है उम्र वही है 21 से 50, वुमेन कैंडिडेट के लिए, फिजिकल चैलेंज्ड कैंडिडेट के लिए 55 ईयर है। प्राइमरी टीचर्स के लिए इन्होंने मांगा है बैचलर डिग्री, स्नातक आपका होना चाहिए, 50% मार्क्स के साथ में बीएड होना चाहिए। नर्सरी ट्रेन टीचर्स के लिए ट्वेल्थ के साथ में डिप्लोमा आपका होना चाहिए। नर्सरी में nursery, Montessori, pre primary teachers training या फिर डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन। ठीक है, एनटीटी वाले या फिर बीएड नर्सरी वाले बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। 21 से 50 जो है आपकी एज रहेगी जनरल कैटेगरी की। लाइब्रेरियन की vacancy है, अ, देख लेते हैं यहाँ पर लाइब्रेरियन की अगर vacancy थी लाइब्रेरियन की नहीं है। लैब अटेंडेंट की जो है वो देख लेते हैं qualification क्या कही गई है। लैब अटेंडेंट के लिए जो है केवल ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस स्ट्रीम में। तो पीजीटी की हमने कवर कर ली qualification, TGT, PRT, NTT teachers की, लैब अटेंडेंट की। क्लर्क के लिए अप्लाई करेंगे तो केवल ग्रेजुएशन चाहिए और 40 वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। यहाँ पर जो है इंपॉर्टेंट बात आप ध्यान में रखिएगा, इन्होंने लिखा है कि read, write and communicate fluently in English. English में जो है आपको पढ़ाना बिल्कुल आना चाहिए, जिसमें से इन्होंने कुछ सब्जेक्ट छोड़ दिए हैं जैसे TGT Hindi, Sanskrit, game and drawing. ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है कि इन चारों को छोड़कर जो है आप लोग जिस भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको बिल्कुल इंग्लिश में ही पढ़ाना रहेगा। केंद्रीय विद्यालय में आप लोग हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ा सकते हैं, बट यहाँ पर केवल जो है इंग्लिश में ही जो है वो पढ़ाना रहेगा। तो ये जो है डिटेल में हमने बात कर ली। 25 फरवरी last date रहेगी, कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया गया है और 25 फरवरी से पहले आप लोगों को इस एड्रेस पर भेजना है। बाकी कोई फीस वगैरह तो नहीं बताई गई, कोई भी फीस यहाँ पर नहीं लग रही है। तो एक बात और, ये जो vacancy है AIR FORCE SCHOOL जलाली कहाँ है ये, तो ये बेंगलुरु कर्नाटका, बेंगलुरु कर्नाटका से ये vacancy है। तो आप देख लीजिएगा, अगर आप लोगों के काम की है और आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, आप लोग यहाँ आसपास रहते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें। AIR FORCE SCHOOL में काफ़ी अच्छी सैलरी जो है टीचर्स की रहती है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.